नमस्कार दोस्तों, Hindi Tech Mantra चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपका पीसी या लैपटॉप स्लो चल रहा है या हैंग कर रहा है तो आप उसे स्मूथली कैसे रन कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में हम उसी तरीके के बारे में बात करने वाले हैं। जैसा कि दोस्तों, हम जो भी तरीके आपको आज इस वीडियो में बताने वाले हैं वो तरीके हम खुद फॉलो करते हैं जब हमारा पीसी या लैपटॉप हैंग करता है या स्लो चलता है, ठीक है। तो हम उसी तरीके को फॉलो करते हैं और हमारा जो पीसी या लैपटॉप है वो स्मूथली प्रॉपर तरीके से रन करने लगता है। जैसा कि दोस्तों, जब भी आपका लैपटॉप या पीसी का स्पीड स्लो होता है तो आपका जो माउस है काफ़ी स्लो वर्क करता है, ठीक है। तो जैसा अभी आप देख सकते हैं, हमारा जो माउस है काफ़ी फास्ट वर्क कर रहा है, हम रिफ्रेश कर रहे हैं और फटाफट जो है माउस का जो क्रूज़र है वो इधर उधर घूम रहा है, ठीक है। तो जब भी अगर आपका स्पीड स्लो चल रहा है लैपटॉप या पीसी का, तो उसके लिए आपको यहाँ पर आना है टाइप here to search, इस पर आपको रन टाइप करना है, ठीक है। तो रन टाइप करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा और यहाँ पर आपको percentage T E M P temp, ये पहला तरीका है दोस्तों जो हम फॉलो करते हैं, वो आपको हम बताने जा रहे हैं, ठीक है। तो परसेंटेज टेम्प और फिर परसेंटेज का यहाँ पर हम डालेंगे और फिर ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने काफ़ी सारे टेम्परेरी फाइल्स ओपन हो जाएंगी। अब हमें इसे डिलीट करना है तो उसके लिए हम यहाँ पर कंट्रोल ए प्रेस करेंगे कीबोर्ड के अंदर और सारा जो फाइल है हम सेलेक्ट कर लेंगे और फिर डिलीट बटन पर क्लिक करके इसे हम डिलीट कर लेंगे, ठीक है। तो कई बार जो है काफ़ी सारे फाइल्स ऐसे होते हैं जो डिलीट नहीं होते हैं क्योंकि वो ऑलरेडी जो है रनिंग में होते हैं वो फाइल्स या प्रोग्राम्स, इसलिए वो डिलीट नहीं होते हैं। तो उसे हम यहाँ पर ट्राई अगेन बटन पर क्लिक करके दोबारा से ट्राई कर सकते हैं। अगर दो तीन बार ट्राई करने के बाद भी ये डिलीट नहीं होता है तो हमें इसे स्किप कर देना होता है, ठीक है। तो ये दोस्तों जो फाइल है डिलीट नहीं हो रहा है, मतलब कि ये रनिंग फाइल है, तो इसे हम स्किप कर लेते हैं। तो इस तरीके से हमने पहले स्टेप जो है कंप्लीट कर लिया है। तो अभी दोबारा से हम सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे और रन पर क्लिक करेंगे। अभी दोस्तों हमें यहाँ पर परसेंटेज नहीं लगाना है, only T E M P temp जो है टाइप करना है और ओके बटन पर क्लिक करना है। अभी दोस्तों फिर से हमारे सामने काफ़ी सारी फाइल्स ओपन हुई हैं और इसे भी हमें सेलेक्ट करना है कंट्रोल ए प्रेस करके और फिर इसे डिलीट करना है। और यहाँ पर भी दोस्तों हमें सिमिलर प्रोसेस फॉलो करनी है।
स्किप करने का। अगर दो तीन बार ट्राई करने के बाद भी डिलीट नहीं होता है तो समझ लीजिए वो रनिंग फ़ाइल है, वो डिलीट नहीं होगी, तो आप उसे स्किप कीजिए और फिर बैक हो जाइए, ठीक है। तो फ़िलहाल दोस्तों हमने दो स्टेप कंप्लीट किए। अभी हम यहाँ पर दोबारा ती, तीसरी बार जो है हम रन टाइप करेंगे और फिर यहाँ फिर से अभी हम टाइप करेंगे प्री फेच, ठीक है। तो प्री फेच टाइप करेंगे तो उसमें भी काफ़ी सारी फाइल्स होती हैं, टेम्परेरी फाइल्स जो हमारे कंप्यूटर या लैपटॉप की स्पीड को कम करती हैं। तो जैसे ही हम यहाँ प्रीफेच टाइप करके ओके बटन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ वार्निंग्स आ रही हैं, तो हम यहाँ नीचे कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों हमारे सामने काफ़ी सारे फाइल्स ओपन होकर आ जाती हैं, इसे भी हमें डिलीट करना होता है। तो उसके लिए हम यहाँ कीबोर्ड के अंदर कंट्रोल ए प्रेस करेंगे और डिलीट बटन पर क्लिक करके इसे हम डिलीट करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों हमने यहाँ पर थर्ड स्टेप कंप्लीट कर लिया है। तो अभी दोस्तों फोर्थ स्टेप बाकी है जो कि फाइनल स्टेप है। इसके बाद दोस्तों आपका 99% चांस है कि आपका जो कंप्यूटर है वो स्मूथली रन करने लगेगा। तो अभी फ़िलहाल दोस्तों हम फिर से वहाँ पर आते हैं और फिर यहाँ रन टाइप करते हैं और इंटर बटन पर क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम टाइप करेंगे क्लीन एम जी आर, ठीक है। क्लीन एम जी आर टाइप करके हम यहाँ नीचे ओके बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों हमारे सामने हमारा जो ड्राइव है वो ओपन होगा। आपको यहाँ पर ड्राइव सेलेक्ट करना है, आपके पीसी में जो भी ड्राइव रहेगा सी डी वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो फ़िलहाल हमें सी क्लीन करना है तो सी सेलेक्ट करके ओके बटन पर क्लिक कर लेंगे। अभी दोस्तों डिस्क क्लीनअप जो है यहाँ पर प्रोसेस स्टार्ट हो गया और अभी यहाँ पर देखिए हमें काफ़ी सारे फाइल्स दिख रहे हैं। जो भी फाइल्स हमें डिलीट करना है उसे यहाँ पर सेलेक्ट करना है और फिर नीचे ओके बटन पर क्लिक कर लेना है। तो फ़िलहाल दोस्तों हमने यहाँ पर सारे फाइल्स सेलेक्ट कर लिए हैं और फिर ओके बटन पर क्लिक कर लेंगे और फिर यहाँ डिलीट फाइल्स के बटन पर क्लिक करके इसे हम डिलीट कर लेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं रिसाइकल बिन में जितने भी फाइल्स हमने डिलीट किए थे सब दिख रहे थे, वो सारे जो है क्लीन हो चुके हैं। अभी हम रिफ्रेश करके चेक कर लेते हैं कि हमारा जो पीसी या लैपटॉप है कितना स्मूथ वर्क कर रहा है। अगर इसके बाद भी आपका पीसी दोस्तों स्मूथ रन नहीं कर रहा है तो फाइनल तरीका यही है कि आपका विंडो अपडेट चेक कर लीजिए, आपका विंडो अपडेट प्रॉपर हुआ है या नहीं, ठीक है। उसके लिए हम यहाँ सेटिंग पर आ जाते हैं। सेटिंग पर आने के बाद हम यहाँ हमारा विंडो अपडेट चेक कर लेते हैं। अगर आपका विंडो अपडेट जो है शो कर रहा है तो आप उसे अपडेट कर लीजिए और इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपको अपडेट एंड सिक्योरिटी के ऑप्शन पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा और ऊपर की तरफ आपको विंडो अपडेट दिखेगा, जैसा कि हमारा यहाँ पर दिख रहा है you are up to date, ठीक है, मतलब कि हमारा जो विंडो है वो अपडेटेड है। तो हम यहाँ चेक फॉर अपडेट के ऑप्शन पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं, कोई अपडेट अगर आया रहेगा तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आपको उसे डाउनलोड करना है और इंस्टॉल कर लेने हैं, ठीक है। फिलहाल दोस्तों आपको यहाँ पर थोड़ा टाइम इंतज़ार करना पड़ सकता है। जैसे ही आप थोड़ा टाइम वेट करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर जो भी अपडेट आएगा वो देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो हमने दोस्तों यहाँ पर थोड़ा टाइम इंतज़ार कर लिया है और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं एक अपडेट आया हुआ है, जिसे हम यहाँ नीचे डाउनलोड बटन पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर इसे डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड होने में भी दोस्तों थोड़ा टाइम लगता है, तो आपको उसके लिए भी वेट करना पड़ेगा। और एक बार जैसे ये डाउनलोड हो जाएगा उसके बाद आपको उसे इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर देखिए डाउनलोडिंग प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। जितनी भी फाइल्स आपको यहाँ पर दिखेंगी अपडेट की, वो सारी फाइल्स आपको डाउनलोड करनी है और उसके लिए थोड़ा वक्त भी लग सकता है, तो आपको उसके लिए इंतज़ार करना पड़ेगा। तो दोस्तों हमने यहाँ पर इंतज़ार किया और अभी देखिए यहाँ पर 100% डाउनलोड हो चुका है और अभी इंस्टॉलिंग जो है स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। तो एक बार जैसे ही आपका जो भी अपडेट है वो इंस्टॉल्ड हो जाता है तो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही आपका अपडेट इंस्टॉल हो जाएगा आपको फिर से यहाँ अप टू डेट देखने को मिलेगा, ठीक है। एक बार जैसे ही आपको यहाँ पर अप टू डेट देखने को मिलता है उसके बाद आप अपने लैपटॉप को थोड़ा रिफ़्रेश कीजिए। रिफ़्रेश करने के बाद एक बार लैपटॉप या कंप्यूटर को रीस्टार्ट कीजिए। उसके बाद आप चेक करेंगे तो आपका लैपटॉप या पीसी जो भी है वो काफ़ी स्मूथ जो है रन कर रहा है, ठीक है। तो दोस्तों को कुछ ये तरीके हैं जो हम खुद फॉलो करते हैं जब भी हमारा लैपटॉप या पीसी स्मूथ रन नहीं करता है, काफ़ी स्लो हो जाता है या हैंग करता है, तो इस तरीके से हम हमारे पीसी या लैपटॉप को जो है स्मूथली रन करते हैं। तो दोस्तों दिए गए जानकारी के अनुसार अगर आपकी समस्या का समाधान हो चुका है तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा और लाइक करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों चलते हैं, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मिलते हैं ऐसे ही किसी और जानकारी भरी वीडियो के साथ।